सूपर स्टार सलमान खान के फैंस दुनिया भर में हैं। समीर सलमान के घर पहुंचा है। सलमान खान ने समीर की आत्रा की पूरी कहानी सुनी। समीर की दिवानगी देख दर्या दिल सलमान ने अपने फैंको ना सिर्फ खाना खिलाया बल्कि एक फ्लाट में उसके ठहरने का इंतजाम भी करवाया। समीर के मताविक सल्मान खान ने उनसे कहा है कि वो जब तक चाहे उनके फ्लैट में रह सकते हैं इसके अलावा जाने से पहले भी सल्मान ने उनको कहा है कि वो उनसे मिल कर जाए सल्मान खान ने समीर के साथ कई तस्वीरे भी क्लिक कर आई है ये सब समीर के लिए किसी सपने के पूरे होने जैसा है वहीं समीर की किस्मत बहुत अच्छी थी कि 39 दिसंबर की राज जब वो सल्मान खान के घर पहुचे तो सल्मान अपने घर पर मौजूद थे और उनकी कहानी सुनकर सल्मान भी अपने घर के बाहर आ गये समीर ने ये भी बताया है कि सल्मान खान इस बात पर चोग थे कि इतनी थंड में वह उन से साइकल चला कर मिलने पुँचे अपने फैन की दिवान की देख सल्मान ने यही कहा कि मैंने फैन तो बहुत देखी लेकिन तुम सा नहीं देखा आपको बता दे कि समीर सल्मान खान का ऐसा दिवाना है जो उनसे मिलने के लिए पिछले चार साल से नहने तरीके ढून रहा था और अब आखिरकार उसका सपना पूरा हो गया समीर ने अपनी बॉडी पर कई जगा सल्मान खान के टैटू बनवा रखे हैं चार साल पहले उन्होंने अपनी पलकों पर अपने फेवरिट स्टार का नाम गुदवाया था यही नहीं उनके सीने पर सल्मान खान की सुपर हिट फिल्मों के नाम गुदे हुए है समीर ने कुछ दिनों पहले अपने दाइने हाथ पर भी सल्मान की तस्वीर का टैटू बन वाया था ये सब देख करके तो सल्मान खान हैरत में ही पड़ गए आपको बता दे समीर खुद को सल्मान का फैन नहीं बलकि भक्त मानते है सल्मान सम्ग का ऐसा लगाव है कि सोशल मीडिया पेज पर उन्होंने सिर्फ सल्मान के प्रती अपनी दिवानगी वाले ही पोस्ट शेयर किये है सल्मान खान से मिलने की चाहत तो समीर को सालों से थी और इसके लिए उन्होंने तयारी भी शुरू कर दी थी इस यात्रा के लिए समीर ने सलमान की ही कंपनी बींग यूमन की साइकल खरीदी साइकल में उन्होंने बैटरी लगवाई ताकि कम महनत में जल से जल दो मुंबई पहुत सके इसके साथ ही उसमें साउंड सिस्टम और लाइट भी लगवाई समीर ने साउंड सिस्टम से फोन को कनेक्ट किया जिससे वो म्यूजिक सुनते हुए यात्रक कर सके समीर ने अपनी साइकल पर सलमान खान की तस्वीर का एक पोस्टर भी लगवा रखा था इस पोस्टर पर लिखा था जबलपूर टु मुंबई दिवाना मैं चला वहीं इस पोस्टर में सब से उपर ये भी लिखा था चलो उनके लिए दुआए लेते चले जबलपूर से जब समीर मुंबई के लिए रवाना हुए तो उनके दोस्तों ने फूल माला पहना कर और दही खिला कर उनको सुरक्षित यात्र की शुपकाम नाये दी सबीर ने जबलपूर से मुंबई की 1100 किलोमीटर की यात्रा पांच दीडों में पुरी की ये सफर साइकल से तै करना उनके लिए मुश्किल भरा रहा लेकिन जब सल्मान खान ने उनके कंदे पर हाथ रखा तो रास्ते में आने वाली उन तमाम परिशानियों को समीर भूल गये समीर का वो मकसद पूरा हो गया जिसके लिए वो अपने घर से निकले थे